hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपको बताने वाले हैं जो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा फैमिली आईडी का जो रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं उसके बारे में आपको पूरी डिटेल बताऊंगा कि आपको कैसे कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है और पूरी चीज़ें मैं आपको पढ़ के बताने वाला हूँ। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और देखिए मैं आपको सिंपली बता देता हूँ कि आपको क्या करना है और आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और मैं सारी चीज़ें आपको बता देता हूँ। तो ये दोस्तों जब हम नीचे की तरफ पहले मैं आपको पूरा पढ़ा देता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पे देखिए पूरा ब्यौरा लिखा हुआ है, नोटिफ-, नोटिफिकेशन एक तरीके से, फैमिली आईडी एक परिवार एक पहचान। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़ लेनी है। मैं आपको पूरा हिंदी में डिटेल में बता देता हूँ कि आपको कैसे सारी जानकारी देखनी है। तो आपको पहले पूरा पढ़ लेना है, तो उसके बाद ही आपको रजिस्ट्रेशन करना है। फैमिली आईडी एक परिवार एक पहचान, तो यहाँ पे ये चीज़ आपको करनी है। उत्तर प्रदेश सरकार राज्य में सभी परिवारों को नौकरी के अवसर प्रदान करने के लक्ष्य को सक्षम करने के लिए एक परिवार आईडी योजना लागू कर रही है। फैमिली आईडी के तहत सरकार राज्य में प्रत्येक परिवार को एक विशिष्ट पहचान जारी करेगी। राज्य की परिवार इकाइयों को एक लाइव व्यापक डेटाबेस स्थापित करेगी, जिसका उपयोग राज्य में प्रत्येक पात्र घर को लाभ के सक्रिय वितरण के सुनिश्चित करने के लिए किया जा सकता है। तो ये चीज़ आपको देख लेनी है। उसके बाद यहाँ पे देखिए वर्तमान में राज्य में लगभग तीन पॉइंट छः करोड़ परिवार और पंद्रह करोड़ आधार प्रमाणित राशन कार्ड धारक उपलब्ध हैं, जिनका राशन कार्ड नंबर उनका परिवार आईडी होगा और वे पंजीकरण पोर्टल का उपयोग करके इसकी जांच कर सकते हैं। ये पोर्टल उन परिवारों को बारह अंकों के विशिष्ट परिवार आईडी प्रदान करने के लिए विकसित किया जा गया है। जो राशन कार्ड धारक नहीं है यहाँ पे वे सभी को और अपने परिवार के सदस्यों को पोर्टल पर जोड़कर आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मैं पूरा बता देता हूँ ब्यूरो। फैमिली आईडी सरकार से लाभ प्राप्त करने के लिए एक बहुत शक्तिशाली निर्माण साबित हो सकता है, पर वर्तमान में नामांकित स्वैच्छिक है। फैमिली आईडी लाभार्थी पहचान के माध्यम से योजनाओं और सेवाओं के सक्रिय वितरण को समक्ष सक्षम करेगा और नागरिकों की सरकारी प्रणालियों तक पहुंचने में सुधार करेगा। फैमिली आईडी योजना राज्य में सभी परिवारों की एक व्यापक दृश्यता प्रदान करेगी, जो बदले में उन व्यक्तियों को योजनाएं सेवाएं प्रदान करने में मदद करेगी जो पात्र हैं और लाभ से बेहतर लेकिन लाभ से बाहर हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको देख लेनी है। तो यहाँ पे आपको मैंने आपको पूरा बता दिया है। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे देखिए कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन भी आता है। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन और ट्रैक आईडी आपकी जो एप्लीकेशन है, तो हमने तो अभी रजिस्ट्रेशन आईडी एप्लीकेशन नहीं बनाई है, तो आपने यहाँ पे हम लोग रजिस्ट्रेशन आईडी पर क्लिक कर देंगे। रजिस्ट्रेशन आईडी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए ये दिशा निर्देश इंस्ट्रक्शन होते हैं वो यहाँ पे आए हुए हैं। यहाँ पे आपको देख लेना है कि यहाँ पे क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं। तो यहाँ पे आपको पूरा पढ़ना है जो जो चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या करना है। यहाँ पे आप लोग सिंपली परिवार, यहाँ पे जो पहली हेडिंग है वो मैं आपको यहाँ पे पढ़नी है। आपको पहली जो हेडिंग है, परिवार रजिस्ट्रेशन हेतु परिवार के सभी सदस्यों का आधार कार्ड होना अनिवार्य है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
परिवार रजिस्ट्रेशन हेतु सभी सदस्यों का मोबाइल ओटीपी के माध्यम से ई के द्वारा जाना अनिवार्य है, जिसके लिए सभी सदस्यों को मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। ऐसे परिवार जिनके पास राशन कार्ड उपलब्ध है, उनके राशन कार्ड संख्या ही फैमिली आईडी होगी तथा जो उनकी राशन, इसका मतलब समझ रहे हैं, जो उनका राशन कार्ड है वही उनकी फैमिली आईडी की संख्या होगी तथा उनकी फैमिली आईडी बनवाने की आवश्यकता नहीं है। उनके द्वारा रजिस्ट्रेशन के उपरांत आधार संख्या डालकर फैमिली आईडी डाउनलोड प्रिंट की जा सकती है। यानी कि आपके पास राशन कार्ड है तो आपको फैमिली आईडी आपकी वही रहेगी जो भी उसमें फैमिली आधार मतलब कि राशन कार्ड में संख्या होंगी, जितने लोग होंगे वो आपकी फैमिली आईडी में शो करेंगे। तो ऐसे व्यक्ति जो पहले से ही किसी परिवार से जुड़े हुए हैं और किसी अन्य परिवार से में नहीं जोड़ा जा सकता है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। <coughs> रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया में समस्त आवश्यक जानकारी पूर्णतः सही भरें जिसमें से सत्यापन को आसानी से किया जा सके। फैमिली आईडी के अद्यतन स्थिति को पंद्रह अंकों के एप्लीकेशन नंबर को ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस में डालकर देखा जा सकता है। जो उनका पंद्रह अंकों का एप्लीकेशन नंबर होगा उसको ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस में डालकर देखा जा सकता है फैमिली आईडी आईडी में, फैमिली आईडी को। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ चुका है, ये देखिए। तो हमें यहाँ पे आपको यहाँ पर अपना नेम डालना है और यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर डालना है जो आधार कार्ड से लिंक हो, आधार कार्ड से जो नंबर आपका लिंक हो। तो यहाँ पे आपको सिंपली जैसे कि मैं यहाँ पे अपना नाम डाल देता हूँ, अगर मेरा आधार कार्ड से लिंक होगा तो मेरा यहाँ पे शो करे जाएगा और मैं आपको पूरा दिखा देता हूँ कि हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे मेरा ओटीपी यहाँ पर सेंड कर दिया गया है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मोबाइल नंबर में, और कैप्चा यहाँ पे मेरे को फिल करना है। तो अगर मेरा इसमें मोबाइल नंबर अभी लिंक है तो इसमें अभी मेरे पास ओटीपी आएगा और मेरे को इसमें डालना है। उसके बाद यहाँ पे मुझे कैप्चा फिल करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा यहाँ पे जो ओटीपी था आधार कार्ड का वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए पहली बार मेरा ओटीपी नहीं आया, लेकिन मैंने फिर से दोबारा लॉगिन किया तो मेरा ओटीपी आ चुका है। यहाँ पे मैं अपना ओटीपी इसमें डाल देता हूँ, तो मेरे को याद रखना पड़ेगा ये ओटीपी कहीं मैं भूल ना जाऊँ। क्या करना है मेरे को सिंपली यहाँ पे ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे मैंने ओटीपी फिल कर दिया है। उसके बाद मेरे को क्या करना है, यहाँ पे कैप्चे को डालना है, यहाँ पे जो भी यहाँ पे दिया गया है। तो मैं आपको one seven three zero four seven, उसके बाद मेरे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए थैंक यू का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो thank you your registration has been completed successfully, sign to continue. तो यहाँ पे आपको और आगे जाना है तो मैं यहाँ पे साइन टू कंटिन्यू पे क्लिक कर दे रहा है। आपको पूरा वीडियो एंड तक देखना है ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आए। तो यहाँ पे मैं चला जाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे और भी चीज़ें हैं, जैसे कि आपको अब आपको क्या करना है, अब आपको अपनी आईडी ओपन करनी है तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर दोबारा से डाल देना है। अब देखते हैं आगे क्या क्या प्रोसेस हो रही है, क्योंकि मैं अभी पहली बार ही कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अब देखिए ओटीपी मांग रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे ओटीपी आ चुका है। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, ओटीपी को सेंड कर देना है और इसके बाद हमको यहाँ पे इंटर कैप्चा, यहाँ पे हमको कैप्चा फिल करना है, यानी कि जो भी यहाँ पे कैप्चा दिया गया है चालीस सैंतालीस तीस। उसके बाद हम लॉगिन पे ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। हमारा अगर हमारी सारी चीज़ें सही होंगी तो यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पे दिखा रहा है कि आपको आगे बढ़ने के लिए आधार नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आधार नंबर। आगे बढ़ने के लिए आधार नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर सेंड इसमें फीड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना आधार कार्ड यहाँ पे फीड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे परिवार की जो संख्या है, देखिए मेरे से यहाँ पे परिवार की संख्या भी आ चुकी है। तो यहाँ पे देख सकते हो, मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले लेता हूँ। यहाँ पे परिवार की संख्या चार यहाँ पे दिखा रहा है। आप भी अगर सही से ऐसे ही फिल करोगे तो आपके में भी चार दिखाएगा। जैसे कि मेरे में आपकी जितनी फैमिली में संख्या होगी उतना दिखाएगा। मेरे में चार सदस्य दिखा रहा है और ये बिल्कुल सही है जो मेरे राशन कार्ड में ऐड है। उसके बाद यहाँ पे फैमिली आईडी देखने हेतु printed Aadhaar card link O T पर ओ टी पी भेजें। तो ये चीज़ आपको क्या करना है कि अब आपको फैमिली आईडी देखने हेतु प्रिंट हेतु आधार लिंक मोबाइल नंबर पर ओ टी पी भेजें, तो इस पर क्लिक कर देना है हमको। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे अभी ओ टी पी आएगा, उसको हमको यहाँ पे सेंड को यहाँ पे लिख देना है यहाँ इस जगह पे, और हमको हो जाएगा। अभी मेरे को पूरे फैमिली के नंबर और नाम आ जाएगा तो मैं आपको दिखा देता हूँ, मेरा प्रिंट भी हो जाएगा। अब ये ओ टी पी आता हुआ है तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे मेरा वो मेरे को प्रिंट करने के लिए यहाँ पे ओ टी पी आ चुका है। तो इसको मैं याद कर लेता हूँ। ऐसे ही आपको सिंपली सारी चीज़ें करनी है। आठ सौ छब्बीस तीन सौ छियासी थ्री सिक्सटी सिक्स यहाँ पे मैं इसको लिख लेता हूँ। उसके बाद मुझे क्या करना है कि यहाँ पे वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और अब देखिए यहाँ पे जो मेरी फैमिली आईडी है वो यहाँ पे शो हो गई है फैमिली आईडी, तो यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन में देख सकते हो आप मेरी फैमिली आईडी आ चुकी है। आपको भी सिंपली यही सब कुछ करना है, पूरा Step By Step मैंने आपको जानकारी दी हुई है Step By Step कि आपको कैसे फॉलो करनी है चीज़ें। आपको सिंपली ऐसे ही करना है जैसे मैंने बताया हुआ है आपको, तो आपको आपका रजिस्ट्रेशन सिंपली हो जाएगा और आपको आपकी जो आईडी है ना वो भी आपको मिल जाएगी। जैसे कि ये रही आईडी, ये आपकी आईडी आपको मिल जाएगी। तो आपको इसका क्या करना है कि इस पर प्रिंट है तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पे देखिए पूरी मेरी पूरी फैमिली के यहाँ पे यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि आप यहाँ पे प्रिंट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे पूरा ऑप्शन आ रहा है, ये देखिए पूरी पूरी फैमिली के ऑप्शन आ रहे हैं यहाँ पे फिल करना नाम, ये देखिए। और आपको भी ऐसे ही फिल करना है जैसे कि सबके नाम आ रहे हैं मेरे पेरेंट्स वगैरह के। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें, आपका एड्रेस वगैरह यहाँ पे स्कैनर वगैरह सारी चीज़ें वहाँ पे शो होने लगती हैं। तो यहाँ पे मेरे को क्या करना है कि आपको मैं अपना जो आईडी है ना फैमिली आईडी, उसको मैं प्रिंट कर लेता हूँ। प्रिंट पे टच करने के बाद तो यहाँ पे देखिए अब मेरा आईडी प्रिंट हो चुका है। तो यहाँ पे मेरे को क्या करना है कि मेरा आईडी यहाँ पे प्रिंट हो चुका है, ये देखिए। अब मुझे यहाँ पे पीडीएफ के रूप में इसको प्रिंट कर लेना है। मैं इसको सिंपली सेव कर लेता हूँ। तो आपको भी सिंपली ऐसे ही करना है, आपको भी ऐसे ही पूरा Step By Step चीज़ें करनी है तो आपका भी पूरा प्रिंट हो जाएगा, फैमिली आईडी आपकी बन जाएगी। तो आपका अगर राशन कार्ड बना हुआ है तो आपको इतने आसानी से आपकी चीज़ें सारी हो जाएंगी फिलअप। तो आपको यही करना है। और आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और ऐसी ही जानकारी से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।